आलिया भट बातरूम में छुपकर करती है से काम आलिया के पती रणवीर ने खुद खोला अलिया भट का इतना बड़ा रास आलिया भट की बातरूम से जुड़ी सहरकत से चेटते होए रणवीर कपूर क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं? कि आलिया बातरूम में छुपकर कौन सा गंदा काम करती है दोस्तो आलिया भट वैसे तो काफी शरीफ और काफी क्यूट दिखती है लेकिन आलिया की ये करतू जानकर आपको भी शर्रम आने लग जाएगी दोस्तो आलिया भट ने छूटी सी उमर में ही सफलता का वो मुकाम हासिल कर लिया है जहां तक पहुचना हर किसी के बस की बात नहीं एक्टरस आज अपनी बहतरी नदाकारी के दम पर करोडो फैंस के दिल पर राज करती है लेकिन आज हम आपको आलिया भट की काली सच्चाई बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा आलिया भट का जन्म 15th मार्च 1993 को बॉलिवुट के मशूर फिल्म निर्देशक महेश भट और फिल्म अभी नेतरी सोनी राजदाना के घर में हुआ था उनके पिता गुजराती मूल के ब्रामण है तो वही उनकी माता जर्मन मूल की भारतय कश्मीरी है आलिया भट के पास भारतय नागरिकता नहीं है और ना ही उनके पास भारतिय पासपोर्ट है उन्होंने बृतेन की नागरिक्ता ली है और उनके पास सन्युक्त राज शाही पासपोर्ट भी है दोस्तों कहा जाता है कि आलियभट ने ज्यादा पढ़ाई नहीं की उन्होंने मात्र स्कूल लैवल तक पढ़ाई की उनकी कॉलेज की पढ़ाई फिल्मों में उनके करियर के कारण नहीं शुरु हो सकी उनके फिल्मी करियर की शुरुआत बाल कलाकार के तौर पर फिल्म संगर से शुरू हुई थी जिसमें उन्होंने छोटी प्रीती जिन्टाकार रोल अदा किया था लेकिन मुख्य अभी नेत्री के तौर पर उनकी करियर की शुरुआत करंट जोहर के फिल्म स्टूडेंट ओफ दी एर से हुई जिसमें उन्होंने वरुन धवन और सिधार्थ मलहोतरा के साथ काम किया था बॉलिवुट की बबली गल आलिया भट बच्पन से ही नटखट सौभाव की है ऐसा क्या है जो स्कूल टाइम में अपने बच्पन की बातों को याद करते हुए उन्होंने अपनी जिन्दगी का सबसे बड़ा रास लोगों को बताया जिसे सुनकर आप भी हरान रह जाएंगे आलिया को बच्पन से ही स्कूल के बातरूम में जाना बेहत पसंद था लेकिन इसके पीछे जो कारण था वो आज तक कोई नहीं जानता आलिया ने अपने पुराने दिन याद करते हुए लोगों को बताया कि कई बार उन्हें बातरूम में जाने के लिए सजा मिला करती थी अब आप सोच सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को बातरूम में जाने के लिए कैसे सजा मिल सकती है लेकिन आलिया के साथ ऐसा हुआ है और एक बार नहीं बल्कि उनके साथ ऐसा कई बार हो चुका है आये हम आपको बताते हैं कि ऐसा आखिर क्यू हुआ असल में आलिया के साथ ऐसा इसी लिए होता था क्योंकि आलिया सकूल के बातरूम में जाकर सो जाती थी आलिया ने खुलासा किया कि सकूल के दिनों में उन्हें कई बार बातरूम में सोने के कारण सजा दी जाती थी यहां तक कि एक दिन वो बातरूम में सोती हुई के तौर पर उन्होंने आलिया से एक सब्तादक क्लास के सारे डैस्क साफ करवाई